Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज हम डिस्कस करेंगे करंट अफेयर। करंट अफेयर की ये हमारी लगभग पंद्रहवीं video है, ठीक है। चौदह video जो है ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दी हैं, ठीक है। अगर आप वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं, आ, हमारी प्लेलिस्ट जो है बनी हुई है। तो video पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को subscribe नहीं किया तो ज़रूर कर लें। तैयारी कर रहे हैं अगर आप ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी पहले की वीडियोस को भी देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और ऊपर आई बटन जो है उस पर भी क्लिक करके आप हमारी सभी वीडियोस पर जा सकते हैं, ठीक है। और ये video जो है ना सिर्फ ugc net के लिए इंपॉर्टेंट है बल्कि जितने भी अकेडमिक एग्जाम्स होते हैं उन सभी एग्जाम्स के लिए ये सुपर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला जो सवाल आज का है वो ये है कि 2020 में राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ने युवाओं को मुफ्त में डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने हेतु साझेदारी की है। किससे साझेदारी की है? तो इसका सही जो आंसर है वो है option number D, link dine corporation के से जो है जो है साझेदारी की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2021 को भारत ने डिजिटल रूप से डिजिटल रूप से यहाँ कुचल नहीं होगा, यहाँ कुशल होगा, ये गलत लिख गया यहाँ पर, ठीक है, कुशल होगा, कुशल कार्य बल की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी ने किसके बीच समझौता किया है? तो ये समझौता हुआ है एनएसडीसी से, ठीक है, एनएसडीसी से। क्या है एनएसडीसी का पूरा नाम? तो इसका पूरा नाम है राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, ठीक है, विकास निगम, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम से जो है समझौता किया इसका। और ये जो एनएसडीसी है इसका काम ही ये है कि भारत में जो है युवाओं को कौशल सिखाना या कौशल देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 6 से 11वीं कक्षा की स्कूली छात्राओं के लिए जो है विज्ञान को लोकप्रिय बनाने हेतु शुरू किए गए राष्ट्रीय कार्यक्रम का नाम क्या है? राष्ट्रीय कार्यक्रम का नाम क्या है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर विज्ञान विद्यार्थी विज्ञान मंथन, ठीक है, विज्ञान विद्यार्थी विज्ञान मंथन इसका सही आंसर है option number A. Next question है, किस राज्य सरकार द्वारा अस्सी हजार स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना लागू की गई है?
स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना लागू की गई है? सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु सरकार ने ऐसा जो है किया है। ठीक है, तमिलनाडु सरकार ऐसा करेगी, अपने अस्सी हज़ार स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड लगाएगी। देखिए वीडियो आपको अगर पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें। ठीक है, क्योंकि अब एग्ज़ाम जो है काफ़ी करीब है और अगर आपने हमारी पहले की वीडियोस नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। ठीक है, और उसमें जो है आपको ugc net paper 1 के पूरे सिलेबस की वीडियोस जो है मिल जाएंगी। ठीक है, तो आप उसे ज़रूर देख लें। और अगर आप इस वीडियो की लिंक चाहते हैं, पीडीएफ चाहते हैं, तो पीडीएफ के लिए जो है आपको जाना होगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर। हमारे टेलीग्राम ग्रुप का जो नाम है वो है study with us पीडीएफ। ठीक है, study with us PDF, space नहीं देना है बिल्कुल। यही आप जब सर्च करेंगे तो हमारे चैनल का लोगो आ जाएगा टेलीग्राम पे, बस उसी चैनल को जो है आपको ज्वाइन कर लेना है। ठीक है, यहीं पर जो है आपको पीडीएफ वगैरह मिलेगी, लेकिन वीडियो के दो चार दिन बाद मिलेगी। ठीक है, क्योंकि होता यह है कि वीडियो बनने के बाद इस पीडीएफ में काफ़ी सारे काम होते हैं, उसके बाद जो है इसको अपलोड किया जाता है, तो इसलिए इसमें टाइम लग जाता है। ओके, तो आ, आ, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है पाँच जून दो हज़ार इक्कीस को मनाया गया पर्यावरण दिवस की थीम क्या थी? थीम क्या थी? तो सही जो आंसर है इसका वो है ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, री इमेजिन, रिक्रिएट और रीस्टोर। ठीक है, फिर से बता देता हूं, री इमेज, री इमेजिन, रिक्रिएट, रीस्टोर, ये इस बार की थीम थी। कब मनाया जाता है पर्यावरण दिवस? तो ये मनाया जाता है पांच जून को मनाया जाता है। ठीक है, चलिए कमेंट में आप मुझे बताइए सन दो हज़ार बीस की पर्यावरण दिवस की थीम क्या थी। ठीक है, दो हज़ार बीस की आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, देखते हैं कितने लोग इसका आंसर सही देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व पृथ्वी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है बाईस अप्रैल को। ठीक है, बाईस अप्रैल को ये मनाया जाता है। और इस बार जो मनाया गया यानी बाईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को जो पृथ्वी दिवस मनाया गया, उसकी थीम जो इस बार थी वो थी रीस्टोर अवर अर्थ। ठीक है, रीस्टोर अवर अर्थ। ठीक है, रीस्टोर अवर अर्थ इस बार की थीम थी। और भी कई प्रकार के जो है पूछे जाते हैं डेज के ऊपर क्वेश्चन, जैसे कि विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखें विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है तेईस मार्च को। ठीक है, तेईस मार्च को। और इस बार जब मनाया गया है उसकी थीम जो है वो है the ocean, the ocean our climate and weather.
ठीक है, एंड वेदर। तो ये तो इस बार की थीम थी किसकी, विश्व मौसम विज्ञान दिवस की। अगर आपसे पूछे कि अंतरराष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है, आई होप कि अधिकतर लोगों को इस बारे में पता होगा। तो अंतरराष्ट्रीय वन दिवस जो है ये मनाया जाता है 21 मार्च को, ठीक है, 21 मार्च को। और इस बार की जो थीम थी 2021 की, वो थी फॉरेस्ट रिस्टोरेशन, रिस्टोरेशन, ठीक है, ये इस बार की थीम थी। और विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? विश्व जल दिवस, तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को, ठीक, कंफ्यूज मत होना, देखिए 22 मार्च को है विश्व जल दिवस और 22 अप्रैल को है पृथ्वी दिवस, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। और इस बार की थीम क्या थी? तो थीम थी वैल्यूइंग वाटर, ठीक है, वैल्यूइंग वाटर यानी पानी का मूल्य। नेक्स्ट आपको याद रखना एक और, वो है विश्व एड्स दिवस। विश्व एड्स दिवस ये भी कई बार exam में पूछा गया है। तो ये मनाया जाता है 1 दिसंबर को, ठीक है, 1 दिसंबर को। और इस बार की थीम क्या थी? इस बार की थीम थी ग्लोबल सॉलि सॉलिडरिटी, ठीक है, सॉलिडरिटी शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है, ग्लोबल सॉलिडिटी शेयर रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है ना, ये इस बार की थीम थी एड्स दिवस की। तो ये सारे जो डेज हैं आपको याद रखने हैं, exam में काफ़ी बार पूछे जाते हैं और रिपीटेड हैं ये, ठीक है। सो अच्छा, आज के video में इतना ही। Video पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, और पहले की वीडियो से अगर आपने नहीं देखी है तो आप उसे ज़रूर देख लें, ठीक है। लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अच्छा, एक चीज़ और बता दूंगा आपको, विश्व रेड क्रॉस डे, ये भी पूछा गया exam में। विश्व रेड क्रॉस डे या विश्व रेड क्रॉस दिवस ये कब मनाया जाता है? तो याद रखना है आपको, विश्व रेड क्रॉस दिवस जो है ये मनाया जाता है 5 मई को, ठीक है, 5 मई को। और इस बार इसकी थीम क्या थी? इस बार इसकी थीम थी together we are, hashtag unstoppable, ठीक है, अनस्टॉपेबल। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, रेड क्रॉस। 22 जून 2021 जी ट्वेंटी शिक्षा मंत्रियों की जो बैठक है जो कि वर्चुअली हुई थी, वो किसकी अध्यक्षता में की गई थी? क्वेश्चन ये कह रहा है किसकी अध्यक्षता में। अभी जो है शिक्षा मंत्रियों की एक बैठक आयोजित की गई थी, ठीक है, लेकिन ये वर्चुअल हुई थी। वर्चुअल का मतलब ये होता है कि ऑनलाइन होना, ठीक है ना। सभी जो है जितने भी देश के शिक्षा मंत्री थे वो सभी इंटरनेट के थ्रू जो है एक दूसरे से कनेक्ट थे, यहाँ पर चर्चा हुई थी इंटरनेट पे, ठीक है। तो किस देश ने इसकी अध्यक्षता की थी? अध्यक्षता की थी का मतलब ये है कौन इनमें हेड था, तो इसका सही आंसर था ऑप्शन नंबर बी, ठीक है।
ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है, इटली ने जो है इसकी अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह केंद्र शासित प्रदेश जहां 2 सितंबर 2020 को जैव विविधता के संरक्षण व विस्तार के लिए जैव विविधता परिषद की स्थापना की गई है। ठीक है, जैव विविधता परिषद की, परिषद की, तो जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी काउंसिल। सुपर इंपॉर्टेंट है आपके पीपल एंड एनवायरनमेंट के टॉपिक के लिए। ठीक है, बायोडाइवर्सिटी काउंसिल कहाँ पर बनाया गया? तो याद रखें ये यूनियन टेरिटरी है जम्मू और कश्मीर। ठीक है, जम्मू और कश्मीर में जो है इसको स्थापित किया गया है। तो सही आंसर हो जाएगा हमारा option number B, option number B. Next question है, देश का पहला 100% जैविक केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? अभी हाल ही में जो है इसकी घोषणा की गई है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लक्षद्वीप जो है इसे 100% जैविक केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया है। अब यहाँ पर जैविक का मतलब क्या होता है? जैविक का मतलब ये होता है जहाँ जिस क्षेत्र में जो है कृषि वगैरह के कार्य में किसी प्रकार की जो बाहरी कीटनाशक दवाइयाँ वगैरह होती नहीं है, कई सारी आ, आ, खाद वगैरह जो है इस्तेमाल लोग करते हैं। ठीक है, तो ऐसे राज्यों में वो इस्तेमाल नहीं की जाती है। ठीक है, और एकदम नॉर्मल तरीके से जो है कृषि की जाती है, किसी प्रकार की कोई पेस्टिसाइड्स वगैरह नहीं इस्तेमाल किया जाता। तो ऐसे क्षेत्र को हम बोलते हैं जैविक क्षेत्र। ठीक है, बिना किसी मिलावट की खेती करना। तो ऐसा जो है बना है केंद्र शासित प्रदेश कौन सा? तो लक्षद्वीप। ये तो लक्षद्वीप हमारा केंद्र शासित प्रदेश हो गया, लेकिन अगर आपसे पूछ ले ऐसा कौन सा राज्य है जो जैविक राज्य है पहला, तो उसका राज्य वाला मैंने मैंने आपको बता चुका हूं, यह है सिक्किम। ठीक है, सिक्किम जो है, सिक्किम बना है भारत का आ, पहला राज्य जो कि पूर्ण रूप से जैविक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Time person of the year 2020 किसे घोषित किया गया है? ठीक है, किसे घोषित किया गया है? तो time person of the year 2020 इस बार घोषित किया गया है जो बाइडन को भी और कमला हैरिस को भी। तो सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, दोनों को। ठीक है, जो बाइडन जो है ये अमेरिका के राष्ट्रपति हैं। ठीक है, और कमला हैरिस जो है ये उपराष्ट्रपति हैं। ठीक है, तो जो बाइडन जो है अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति हैं और उपराष्ट्रपति की अगर हम देखें तो ये उनतालीसवीं हैं। ठीक है, और ये पहली महिला हैं, पहली महिला है जो अमेरिका की उपराष्ट्रपति बनी है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और एक और पूछा जा सकता है कि time business time business person of the year कौन था? तो time business person of the year रहे हैं एरिक युआन। ठीक है, एरिक युआन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, ये भी सुपर इंपॉर्टेंट है, यूनिसेफ से पूछा गया है। चलिए आपके लिए आज का क्वेश्चन ये है कि आप लोग जो है कमेंट में मुझे यूनिसेफ की फुल फॉर्म बताएंगे, ठीक है, U N I C E F, UNICEF की फुल फॉर्म बताएंगे और आप बताएंगे कि इसका हेडक्वार्टर जो है यानी जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है, ठीक है, मुख्यालय जो है वो कहाँ पर है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। तो सवाल ये था कि यूनिसेफ ने बाल अधिकार अभियान का सेलिब्रिटी एडवोकेट किसे बनाया है? ठीक है, बाल अधिकार अभियान का सेलिब्रिटी एडवोकेट किसे बनाया है? अक्षय कुमार, शाहरुख खान, आयुष्मान खुराना या फिर विक्की कौशल? तो सही आंसर है option number C, Ayushmann Khurrana को बनाया गया है। ठीक है, आयुष्मान खुराना इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल में दस हजार प्रतिभाशाली छात्रों को जो वित्तीय रूप से कमजोर हैं उन्हें लोक सेवा व अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं की मुफ्त कोचिंग प्रदान करने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई है? तो याद रखें केरल में शुरू की गई है ये, और ये शुरू की गई है one school one IAS, option number A इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, वन स्कूल वन आईएएस योजना। ठीक है, और ये किस फाउंडेशन ने शुरू की है ये भी आपको याद रखना है। ये शुरू की है वैदिक, वैदिक इरुडाइट फाउंडेशन, ठीक है, या कहें कि V E F, V E F short में हम इसे कहेंगे, के द्वारा जो है इसको शुरू किया गया है। और कब लॉन्च किया गया इसे? इसे लॉन्च किया गया सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। ठीक है, सत्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। ठीक है, मुफ्त कोचिंग दी जाएगी लोक सेवा यानी कि सिविल सर्विस के एग्जाम्स के लिए भी और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी। कंडीशन ये रहेगी कि दस हज़ार छात्र को चुना जाएगा और जो वित्तीय रूप से जो है कमजोर होने चाहिए यानी गरीब होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, और जब आप सब्सक्राइब करें तो बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ठीक है, ताकि ऐसी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले। और अगर पीडीएफ आप चाहते हैं तो पीडीएफ के लिए आप हम, आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जो है ज्वाइन कर लें। हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है उसका नाम है study with us पीडीएफ, ठीक है, study with us PDF, space नहीं देना है, एक ही बार में आपको ये लिख देना है। ऐसे करके सर्च मारेंगे तो हमारे चैनल का लोगो आपको मिल जाएगा, ठीक है, उसी लोगो वाला जो है वही हमारा चैनल है, उसको आप ज्वाइन कर लें, वहीं पे आपको पीडीएफ वगैरह इसकी मिलती रहेगी। ठीक है, क्वेश्चन ये है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन संबंधित अफवाहों को रोकने के लिए, ठीक है, अफवाहों को रोकने के लिए केंद्रीय स्वास्थ्य कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा किस अभियान को शुरू किया गया है? किस अभियान को शुरू किया गया है? तो इसका सही जो आंसर है वो है I P C, sorry I E C, I E C, option number बीस का करेक्ट।